तो छात्रों आपका सुबह सुबह आपका यहाँ पे छह बजे हिंदी का क्लास इलेवन का पूरा आपका देखिए मेरे पास यहाँ पे आपका हिंदी का पूरा पेपर, आपका रियल पेपर आपका आ चुका है। यकीन मानो छात्रों आपके एक भी क्वेश्चन इसमें आपके यहाँ पे आपके गलत नहीं है, फेक पेपर बिल्कुल नहीं है। ए टू जेड आपका यहाँ पे जो है रियल पेपर है। कुछ ही घंटों में इसे डिलीट कर दिया जाएगा। देखिए आपके पेपर के तीन घंटे पहले पाँच बजे आपका रियल पेपर यहाँ पर आ चुका है। चलिए फटाफट देखिए पूरा पेपर आपका रियल है। आज आप पेपर देखने के बाद आपको यकीन होगा कि सर आपने ए टू जेड क्वेश्चन आपको यहाँ पे रियल पेपर आपने दिए थे। देखिए सबसे पहले क्वेश्चन आपका यहाँ पे आता है, आपका यहाँ पे क्वेश्चन दिया सही विकल्प आपको चुनकर लिखना है। देखिए आपको यहाँ पे फ्रंट पेज नहीं है क्योंकि इससे यहाँ पे बहुत बड़ा आपका रिस्क उठाना पड़ सकता है। आपको क्वेश्चन वन से दे रहे हैं जिससे आपका यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क कम हो और कुछ ही घंटों में वीडियो आपका डिलीट हो जाएगा। देखिए पहला, मीराबाई के आराध्य देव कौन थे? आंसर आपको यहाँ पे श्री कृष्ण करना है। और इसके बाद देखिए आपको रमणी अर्थकम रमणीयार्थम प्रतिपादका शब्द काव्यम, ठीक है, आपको आंसर बताना है क्या होगा, तो आपको इसका आंसर आपका पंडित जगन्नाथ हो जाएगा। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन तीसरा, नमक का दरोगा कहानी का प्रकाशन वर्ष कब हुआ? आंसर आपको यहाँ पे आपको 1924 करना है। मात्र मात्र आपको आंसर देखिए और आप यहाँ पे आज के पेपर में यहाँ पे आप यहाँ पे गर्दा मचा कर आइए, ठीक है। क्वेश्चन चौथा, फूले न समाना का अर्थ क्या होगा? आंसर आप करना है आपका अत्यंत खुश होना। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन देखिए, लता के स्वरों में आपका यहाँ पे कौन सा आपका भाव है? आपको ना तो आपका पवित्रता होगा, ना तो आपका मीठापन, ना तो आपका निर्बलता। आंसर आपको यहाँ पे गानपान करना है। क्वेश्चन छठा, किसी सामग्री से उसकी अशुद्धियां दूर करके उसे पठनीय बनाना कहलाता है। आंसर आपको यहाँ पे संपादन करना है। और इसके बाद देखिए यहाँ पे आता है क्वेश्चन आपका रिक्शन वाले क्वेश्चन, आपको बाणी के डिक्टेटर किसे कहा गया है? आंसर आपको यहाँ पे आपको कबीर करना है। इसके बाद देखिए मीरा के प्रभु बेली में आपको आंसर क्या होता है, तो आपको आपको आंसर आपका आंसुओं का जल करना है। इसके बाद देखिए आपको तीसरा यहाँ पे आपका जो है लिखा है प्रबंध काव्य के अंतर्गत आता है सूरसागर या फिर साकेत। आंसर आपको यहाँ पे आपको सूरसागर करना है। क्वेश्चन देखिए चौथा आपका यहाँ पे मियां नसीरुद्दीन अखबार बनाने वाले पढ़ने वाले लोग को क्या समझते हैं? आपका आंसर निठल्ला करना है। इसके बाद क्वेश्चन अच्छा अनुच्छेद लिखना एक कहलाता है, आपको यहाँ पे आंसर आपको लेखन कहता है, लेखन कौशल। और इसके बाद शास्त्रीय गायन का महफिल आपको यहाँ पे की होती है, आपको यहाँ पे आपको तीन आपका मिनट का, ठीक है, तीन घंटे का होगा, ठीक है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन हिंदी का पहला आपका साप्ताहिक पत्र कौन सा है? कर्मवीर नहीं होगा आपका आंसर, आपका राइट आंसर आपका उदंत मार्तंड होगा। और इसके बाद सही जोड़ी बनाकर आपको लिखना है। देखिए आपको यहाँ पे आपको पेज में आपको अच्छे प्रिंट में नहीं है, इसीलिए आपको यहाँ पे रियल पेपर है, आप डाउट मत करिएगा। प्रश्न तीसरा देखिए आपको यहाँ पे सही जोड़ी आता है, सही जोड़ी देखिए आपको फटाफट देखना है। आपको यहाँ पे क्या लिखा है आपका, हम तो एक कर जाना, आपको आंसर लगाना है। आपको इसमें आंसर आपका हो जाएगा कबीर हो जाएगा। इसके बाद सड़क से बधी रचना आपको यहाँ पे महाकाव्य कहलाता है। और आपके अपू के ढाई साल आपका यहाँ पे हो जाएगा, क्या हो जाएगा, सत्यजीत आपका इनकी रचना है। और किसी विचार या भाव को आपके बारे में लिखना आपका कहलाता है आपका भाव पलवन। इसके बाद देखिए राजस्थान की रजत बूंदे आपका यहाँ पे अनुपम मिश्र होगा। इसके बाद जनसंचार का अंग्रेजी पर्याय होगा आपका यहाँ पे आपका मास कम्युनिकेशन, ठीक है। फटाफट आंसर करिए। इसके बाद क्वेश्चन आता है आपका यहाँ पे एक वाक्य में आपका उत्तर। पहला क्वेश्चन, मानव शरीर का निर्माण किन पंच तत्वों से हुआ है? आपको आंसर यहाँ पे आपको सिंपल तरीके से करना है। क्या आपको लिखना पड़ेगा इसमें वायु लिख दीजिए और वायु के साथ आप यहाँ पे लिख दीजिए जल, और जल के साथ आप यहाँ पे लिखिए जल हो जाएगा, मिट्टी हो जाएगा, और मिट्टी के साथ आपको यहाँ पे अग्नि, और अग्नि के साथ आपको यहाँ पे हो जाएगा आपका आकाश, ठीक है। आप आंसर करिए। इसके बाद दूसरा, अनुभव कितने प्रकार के होते हैं? अनुभव आपके यहाँ पे आपको लिखना है जो आपका अनुभव होते हैं, इसके आपके आठ प्रकार होते हैं। तीसरा क्वेश्चन, तालीम की तालीम बड़ी चीज़ है, आपको इसका कथन लिखना है। तो देखिए आपका ये किसका कथन है? आपका लेखिका का। आंसर लिख दीजिए आपका यहाँ पे लेखिका का। और इसके बाद देखिए बंसीधर ने किसके बैर मोल लिया था? तो देखिए बंसीधर ने किससे बैल मोल लिया था? आपको यहाँ पे पंडित अलोपीदीन से कर दीजिए, आपको यहाँ पे पंडित अलोपी दिन हो जाएगा आपका आंसर। और इसके बाद देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया, विज्ञापन लेखन के समय ध्यान में रखी जाने वाली कोई आपका एक सावधानी, तो आप यहाँ पे लिखिए, आप इसमें लिख दीजिएगा एक वाक्य, एक बॉक्स सा बनाकर उसके मध्य में विज्ञापन का वस्तु नाम मोटे अक्षरों में आपको लिखना होता है। और इसके देखिए लता मंगेशकर की लोकप्रियता का मुख्य आपका मर्म क्या है, आपको आंसर आपको यहाँ पे गान पान करना है, ठीक है। गान पान इनके संगीत का मुख्य आपका मर्म है। और सातवां क्वेश्चन, भारतीय टेलीविजन का दूरदर्शन कब आपका नाम दिया गया? आंसर उन्नीस सौ उनसठ कर देना, ठीक है। आंसर आपको मिल गए। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपके सत्य असत्य, तो यहाँ पे लिखा है कवि भवानी प्रसाद मिश्र की माता क्या आपकी बहू पढ़ी लिखी थी, आपको आंसर असत्य करना है, ठीक है, क्योंकि आपके पढ़ी लिखी नहीं थी। और मोहन बैल है में आपका अभिधा शब्द है, देखिए मोहन आपका यहाँ पे बैल है, आपका यहाँ पे ये भी आपका गलत हो जाएगा। इसके बाद आपू की माँ उसे रोटी सब्जी खिला रही थी, आपको आंसर सत्य करना है। इसके बाद संवाद का समान अर्थ क्या आपका बातचीत होता है, बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा। संगीत का क्षेत्र आपका क्या आपका विस्तृत होता है, आपको इसका भी आंसर आपको यहाँ पे सत्य करना है। जनसंचार माध्यम का लोगों का केवल आपका सकारात्मक प्रभाव पड़ता है, देखिए आपको इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, मतलब आपको यहाँ पे असत्य भी करना है। और इसके बाद देखिए सगुण भक्ति धारा के आपके दो विशेषताएं आपको लिखना है और दो कवियों के आपके नाम लिखना है। इसका आंसर जो है आपको मैं यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे आपको मैं स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ। इसका आंसर सगुण भक्ति धारा के आपके दो विशेषताएं आप यहाँ पे लिख लीजिएगा और आपके दो कवियों के नाम आप यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन, प्रयोगवादी कविता की आपकी विशेषता आपको लिखना है। तो प्रयोगवादी कविता के आपको विशेषता आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिया जा रहा है, आप इसे लिख लीजिए ले लीजिएगा। मैंने आपके पुराने पेपर में ऑलरेडी आपको यहाँ पे इनके आंसर आपको दे दिया हूँ। इसके साथ क्वेश्चन सातवां, कबीर की दृष्टि में आपको ईश्वर एक है, उन्होंने क्या तर्क दिया था आपको ये क्वेश्चन। और आपको यहाँ पे अथवा का मायके आई बहन के लिए भवानी प्रसाद मिश्र ने आपको घर में क्या आपका परिताप आप घर क्यों कहा, ठीक है, परिताप घर क्यों कहा है। इसके बाद देखिए वक्रोक्ति अलंकार पूछा गया आपका, यानी टेढ़ा मेढ़ा आपको आंसर होता है वक्रोक्ति अलंकार के बारे में। इसके साथ आपको यहाँ पे दृष्टांत आपको अलंकार पूछा गया है ये क्वेश्चन। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन नौ, विभाव किसे कहते हैं, आपके कितने प्रकार होते हैं, आपको ये क्वेश्चन पूछा गया है। ये क्वेश्चन आपको ऑलरेडी मैंने पुराने पेपर में बता दिया है। इसके साथ शब्द शक्ति से क्या तात्पर्य है, एक आपको शब्द शक्ति का उदाहरण आपको ये क्वेश्चन भी आपका रियल क्वेश्चन पेपर में आपका आया हुआ है। और इसके साथ देखिए आपको यहाँ पे लिखा है भारतेंदु युग की आपको गद्य की दो विशेषताएं, या फिर आपको यहाँ पे द्विवेदी युग की आपको यहाँ पे गद्य की आपको दो आपको विशेषताएं लिखना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे मात्र आपको एक ही उत्तर दिया जाएगा, क्योंकि देखिए आपको क्वेश्चन तो आपका सेम सेम आना है, कोई आपको दिक्कत है नहीं। एक क्वेश्चन याद करिए और चले जाइए। इसके बाद बाल मुकुंद गुप्त ने देश को आगे अभागे भारत क्यों कहा है, आपको ये क्वेश्चन देख लीजिए। और इसके बाद क्वेश्चन नमक का दरोगा कहानी कौन सा पात्र आपको सर्वाधिक प्रभावित करता है, आप ये लिखना है। और इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे आता है क्वेश्चन आपका दिया गया है सार संक्षेपण का अर्थ आपको लिखना है। सार संक्षेपण आपका अर्थ, इसका आपको अर्थ बताना पड़ेगा। इसके साथ विज्ञापन लेखन की कला के बारे में आपको आंसर लिख देना है और आपको किसी एक का याद करना है। लता मंगेशकर और भारतीय गायिकाओं में आपका बेजोड़ क्यों कहा जाता है, शास्त्रीय संगीत और आपका चित्रपट संगीत में आपको अंतर भी पूछा गया है, तो आपको आंसर ये भी कर लेना है, ठीक है। पूरे आंसर आपको यहाँ पे दिए गए हैं। इसके साथ देखिए आपको जनसंचार माध्यम के खतरे के बारे में और जनसंचार माध्यम आपको चार आपको महत्वपूर्ण आपको उद्देश्य दिए गए हैं। और इसके साथ देखिए आपको यहाँ पे दो रचनाएं, भाव पक्ष और आपको यहाँ पे कला पक्ष आपको देना है, ठीक है। इनका मीराबाई का या फिर आपको यहाँ पे आपका कबीर का, समझ में आया। और इसके बाद देखिए यहाँ पे आपको इसके बाद आपको यहाँ पे देखिए प्रेमचंद अथवा आपका कृष्णा सोबती के बारे में आपको साहित्यिक परिचय, दो रचनाएं, भाषा शैली देना है। और इसके बाद अठारहवां क्वेश्चन आपको यहाँ पे भाव पलवन साहित्य समाज का दर्पण है। और इसके साथ देखिए क्वेश्चन आपको यहाँ पे अपठित गद्यांश दिए गए, आपको ये क्वेश्चन करना है। और इसके बाद आपको इस ये करने के बाद आपको यहाँ पे संदर्भ प्रसंग आपको व्याख्या करना पड़ेगा। इनका देख लीजिए क्वेश्चन आपका उचित शीर्षक देना है, नूतन का आपको यहाँ पे क्या हो जाएगा, पुरातन हो जाएगा, ठीक है। और इसके साथ देखिए क्वेश्चन उपयोग काव्यांश का मूल आप लिख दीजिए। इसके साथ आप देखिए यहाँ पे इसका भी आपको यहाँ पे करना है, आप कबीर की रचना का आपको संदर्भ प्रसंग व्याख्या करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे क्वेश्चन आया है आपका मेरे तो गिरधर गोपाल मीराबाई वाले आपके चैप्टर का यहाँ पे क्वेश्चन आ चुका है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिया गया है, आपको इक्कीसवां क्वेश्चन आपको यहाँ पे संदर्भ आपका पसंद करना है, आपको नौकरी के ओहदे पर ध्यान देना। आपको यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया। इसके साथ आपको यहाँ पे आपको नमक का दरोगा वाला पार्ट से है, दुनिया सोती है आपका जीव जगाती है, इसका भी आपको यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा। इसके साथ क्वेश्चन नगर पालिका के आपको नियमित सफाई होने पर आपको शिकायती पत्र और अपने मित्र की गर्मी की छुट्टियों पर आपके पचमढ़ी भ्रमण हेतु आपको एक आपको पत्र लिखना है। इसके साथ आपको यहाँ पे इन पर आपको एक निबंधक जीवन में खेलों का महत्व है और साथ में देखिए जल ही जीवन है। तो सारे क्वेश्चन आपको मैंने दिखा दिए, फटाफट ये आंसर तैयार करिए और ये पेपर आपको डायरेक्टली पेपर में आपको देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर आपके प्रॉपर आपका सोल्यूशन लेकर लगातार वीडियो देखिए, आपको पूरा आपको सोल्यूशन यहाँ पे मिल जाएगा।
अब अगर तुम लोगों को वीडियो पसंद आई तो यार लाइक मारो, एम करते हैं दो लाख साठ हजार लाइक्स के लिए। कंप्लीट तो वैसे ही नहीं होने, लेकिन बोलने में क्या जा रहा है, है ना। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके।